तो हेलो फ्रेंड्स, आज हम एकदम करारे से पकोड़े बनाने जा रहे हैं और वो भी बिना बेसन के बनाएंगे हम, और घर के बेसिक से सामान से ही हम इन पकौड़ों को तैयार करेंगे और ये बहुत क्रिस्पी और करारे बनते हैं और टेस्ट तो इनका बहुत लाजवाब होता है। आप देख सकते हैं कितने अच्छे दिख भी रहे हैं और स्वाद भी इसका बहुत अच्छा होता है। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप देख सकते हैं मैंने इसे तोड़कर भी दिखाया है कितने और ये टेस्ट बहुत टेस्टी बनते हैं ये। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने ये घर में बची हुई जो ब्रेड बची बच जाती है वो ब्रेड ली हूँ, पाँच से छः पीसेस हैं ये, और एक प्लेट में पानी रख ली हूँ। इसे पानी में हल्का सा हम डुबोएंगे, बहुत ज़्यादा नहीं डुबोना है हमें इन्हें, बस ये गीली हो जाए और इसका एक्स्ट्रा पानी हम इस तरीके से निचोड़ देंगे, हाथ से दबा देंगे और पानी एक्स्ट्रा सारा निकाल देंगे। इसी तरीके से सारी ब्रेड को हम इसी तरीके से पानी में डुबो देंगे और इसका पानी निकाल कर एक अलग बर्तन में रख लेंगे। और ये सारी ब्रेड को मैंने इसी तरीके से निचोड़ ली हूँ। और अब एक मीडियम साइज़ का प्याज है, इसे लंबा लंबा कट कर ली हूँ मैंने, और एक आलू लिया था, इसे भी मैंने ग्रेट कर ली हूँ और इसका एक्स्ट्रा पानी हम निकाल देंगे क्योंकि आलू काला ना पड़े इसके लिए पानी में रखा था मैंने, और इसका पानी निकाल कर मैंने डाल दी हूँ। और तीन से चार हरी मिर्चें हैं बारीक टुकड़ों में कटी हुई, एक इंच अदरक का टुकड़ा और पाँच से छः लहसुन की कलियाँ, इन्हें मैंने ग्रेट कर ली थी। और आधा चम्मच अजवाइन है, आधा चम्मच जीरा है, एक चम्मच सफ़ेद तिल डालेंगे हम, और दो बड़ा चम्मच सूजी है। ये सूजी से ये बहुत करारे बनते हैं। और आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच भुने जीरे का पाउडर है ये, और स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे हम, थोड़ा सा हरा धनिया डाल देंगे। और अब इन सारी चीज़ों को हमें हाथों से अच्छे से मिक्स करना है, पानी का यूज़ नहीं करना है हमें, और बिना पानी के ही हम इसे मसल मसल कर इसे इस तरीके से एक डो की तरह बन जाएगा ये। और इसे इस तरीके होल्ड करके देखेंगे तो ये पकोड़े का शेप ले लेंगे। आप कोई सा भी शेप देख सकते हैं, ज़रूरी नहीं पकोड़े बनाए, आप टिक्की भी बना सकते हैं। और इन्हें हम ऑयल रख दिया है मैंने पहले ही गर्म होने के लिए, और एक एक करके इस तरीके से हम इसके पकोड़े छोटे छोटे से डाल देंगे। इसे शेप देने की ज़रूरत नहीं है पकौड़ों को, किसी भी आकार में बस इस तरीके दबाएं और सारे के सारे पकौड़े जितने कढ़ाई में आ जाएँ उतना हम डाल देंगे। और इन्हें मीडियम फ्लेम पर गोल्डन ब्राउन होने तक सेकना है हमें, और गैस का फ्लेम हाई नहीं करना है और बहुत ज़्यादा लो भी नहीं करना है, मीडियम फ्लेम पर भी इन्हें हमें सेकना है। और आप देख सकते हैं इन्हें उलट पुलट करते हुए हमें एकदम गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है। और ये पकौड़े बहुत क्रिस्पी होते हैं और इन्हें आप कभी भी बना सकते हैं और ये झटपट बन भी जाते हैं फटाफट से। और आप देख सकते हैं ये एकदम गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं और इन पकौड़ों को हम अलग निकाल लेंगे। एक्स्ट्रा ऑयल हम इस तरीके से निथार देंगे।
और ये पकोड़े बनकर तैयार है एक बैच के। और इसी तरीके से दो बचा हुआ बैटर है, उसके भी हम पकोड़े फ्राई कर लेंगे। और इन्हें भी हम छोटे छोटे से ही पकोड़े बना रहे हैं और ये सारे पकोड़े मैंने डाल दी हूँ और इन्हें भी गोल्डन ब्राउन होने तक मैंने फ्राई कर ली हूँ। और ये सारे के सारे पकोड़े बनकर तैयार है। ये क्विक सी रेसिपी है। तो I hope आज की रेसिपी आपको कैसी लगी प्लीज़ ज़रूर बताएँ और मेरे वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। और अभी तक मेरे चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। Thank you.